दोस्तो आज हम बात करेंगे प्रदर्शन कला के बारे में यह हर एक चीज जहां पर वो जाना चाहते हैं प्रदर्शन कला की फील्ड में वहां पर एक चीज जो बहुत कॉमन है वो है वोकल्स अगर आप मृत्त करते हैं तो आपके पीछे गाना बज रहा होगा जो लोग बोल के एक्सप्रेस कर रहे होंगे कोई एक्टिंग करता है तो वो अपने डायलोग के थ्रू एक्सप्रेस कर रहा होगा पर जो माइम आटिस्ट होते हैं उनके पास ऐसा कोई साधन नहीं होता है उन्हें सिर्फ अपने फेस के हाव भाव से और अपने बोडी के हाव भाव से सारे एक्सप्रेशन आपके सामने रखने होते हैं और सारे के सारे एक्सप्रेशन आप तक पहुंचाने होते हैं और आपको हर एक चीज फील करवानी होती है मैं आपको मिलवाना चाहूंगी हमारे इस खास गेस से, बहुत-बहुत स्वागत है आपका सुमित. बहुत-बहुत धन्यवाद, आम अंतरित करने के लिए मुझा इस प्रोग्राम में, मैं सभी दर्शकों को प्रणाम करना चाहता हूँ. आपने एक गोल छोड़ा, बना बनाया करियर चोड़ा और फिर आप इस फील्ड में आए, तो कितना डिफिकल्ट रहा एक बने-बनाया अच्छे फील्ड को छोड़ कर एक स्ट्रॉग्लिंग फील्ड में आना? डिफिकल्ट नहीं रहा, क्योंकि बेसिकली पहले से ही प्लैंड था, और मुझे एक्टिंग करनी थी, मुझे बहुत दिल्चस्पी थी एक्टिंग में, और एक्टिंग से जोड़ने के लिए, जो भी कला मेरे सामने उस वक्त प्रस्तुत हो रहा था, जिन लोगों के संपर तो उनकी यहां मेने दो मेना तीन मेना भरतनाटियम सीखा, फिर मैंने एक्टिंग शुड़ू की, तब पता चला कि एक्टिंग यहां होता, यहां अक्टिंग करते हैं, उसी कडी में फिर मुझे माइम के बारे में मिला, जानका रही कि माइम यह एक प्योर आर्ट फॉर्म सेज़ पर मिल जाएं, हर चीज आपको थोड़ा थोड़ा आगे जाते जाते हैं, step by step finally मिल ही जाती है, तो जैसा कि आपने कहा कि आपको माइम ने बहुत हेल्प किया, तो आप क्या चूज करते हैं, आक्टिंग या फिर माइम, देखे, मेरा जो गोल है वो आक्टिंग ही र होता है, और एक अक्टर को उन सभी pure art forms को सीखना चाहिए, कम से कम उसके basics तो सीखना चाहिए, और निरंतर सीखने की प्रक्रिया है, कभी खत्म नहीं होती है, उसी कड़ी में मुझे माइम लगा, जो एक अक्टर को माइम की basic जानकारी रखने में, उसका acting बहुत develop होता है, उसमें वो निखार कर पाते हैं, इसलिए मुझे मुझे माइम में बहुत जादा दिल्चस्पी रहा है, और acting भी मेरे लिए उतना ही important है, तो मैं आपको एक छोटा सा जल्लक है, जैसे मान लीजे किसी भी चीज को जो air में अभी नहीं है, और उसको मुझे visible करना है, किसी भी मेरे पास अभी कुछ भी नहीं है, फिर मैं उसको पील किया, पील करने के बाद मैंने उसको खाया, अब उसको मैं फिनिश भी करूंगा तो इस तरह से कुछ होता है, आगे, मैं और भी बहुत सारे illusions आज के इस एपिसोड में दिखाऊँगा, और माइम के बारे में बहुत सारी बाते होगी तो माइम का उदेश है कि इन्विजबल चीज को विजबल बनाना और विजबल चीज को इन्विजबल बना देना तो काफी मुझे लगता है ये काफी एक टेकनिकल काइंड ओफ आर्ट फॉर्म है, तो मैं जाना चाहूंगी कि ये क्या-क्या टेकनिकालिटीज हैं इसमें अक्चली, क्योंकि जब किसी चीज को आप इस तरीके से डिपिक्ट करते हैं, कोई चीज वहां नहीं है, फिर भी उस चीज को दर्शाना, अपना स्टिफनेस दिखाना, रेस्टलेसनेस दिखाना और रेस्टफुल दिखाना एक बाडी को फ्लेक्जिबल करना पड़ता है, स्टिफनेस होता है, रेलेक्सेशन होता है, पर्फेक्ट मेजरमेंट होता है, और उसका जो वेट है, वेट शिफ्टिंग बहुत इंपोर्टेंट होता है, और बाडी बैलेंसिंग इंपोर्डेंट होता है, दब जाके हम किसी च होता है जो हम माई में करते हैं ऐसे बहुत सारी टेक्निकल चीज है जो जो माई में हमने सीखा है और उसको हमने कई जगह शेयर भी किया है तो आपने जैसे कहा कि आप अबजेक्ट एल्यूजन करते हैं अगर वहां पे चीजे नहीं है इसका मतलब यहीं वा कि अगर महां पे चीजे नहीं है तो आप फर एक्जांपल कोई बॉक्स नहीं हो तो आप पुश करके दिखा देंगे और बहुत सारी चीजे मैं बेसिक से अगर बात करूं तो अग बहुत इंपोर्टेंट यह तीन जो टेक्निकालिटीज है यह सारी चीजे बहुत इंपोर्टेंट है जो मैं अभी आपको दिखाना चाहता हूं आप इजाज़त दें देखी यह जो अभी मैं करने जा रहा हूं इसको बोलते हैं हम लोग साइड़ वाक साइड़ यानि कि हम साइड से जो ओडियन्स है वो साइड से ओडियन्स मुझे देख रहे हैं और स्टेज पर मैं एक ही जगह पे खड़ा होके चलूंगा और इसमें ऐसा लगए कि क्यारेक्टर कहीं चल के जा रहा है और फिर वहां से वो आ रहा है इसको बोलते हैं साइड़ वाकिंग अभी मै माइं के एक में क्या अंस तरीके से रह रहनें भी कर सकते हैं हां साइड रहनें भी कर सकते हैं स्वाइड रहनें कुछ इस परकार है जो मैं आपको दिखाता हूं जर कर सकते हैं इसमें वेट शिफ्टिंग बहुत इंपोर्टेंट आपने मुझे एक चीज कही थी कि जब हम यह सारी चीजे करते हैं तो हम अलग-अलग एज को भी डिपक्ट कर सकते हैं हाँ बिलकुल दिखा सकते हैं अलग-अलग एज और अलग-अलग केरेक्टर को दिखा सकते हैं जब आप वह इलुजन अगर आप सीख जिए गा दें आफ्र उसमें आप एज कैसे दिखाते हैं उसमें आपका जो बॉडी स्ट्रुक्चर है जो बॉरी का जो लाइन्स जो बनत कर रहा है कोई ऐसा character role में है तो उसको कैसे दिखाएंगे उसके लिए जो facial expressions होंगे वो कुछ इस तरह से होंगे ये इस तरह के expressions वहां आएंगे अब उसी में उसका body gesture भी अलग होगा उसी में उसका movement भी अलग होगा तो उसको भी हम दिखा सकते हैं तो मतलब जब आपको ये art perform करना है तो आपका full control होना चाहिए आपके facial expression पे आपके body movements पे और जिस तरीके साँ आप energy डालते हैं हर body part पे color energy pressure होता है अलग stiffness होती है अलग relaxation होता है तो अगर आप इसका भी example हमें दिखा सके तो मैं एक और performance आपको दिखाना चाहूँगा अगर मालीजी आप रसी खीच रहे हैं आपके बास रसी नहीं है और आप उसको कैसे खीच रहे हैं मतलब आपके बास absent कुछ भी नहीं है अभी और आप एक रसी खीचने का भी नहीं कर रहे हैं माई कर रहे हैं तो उसमें कैसे character को आप दिखाएंगे ये बहुत simple तरीका है रिखिएगा ये मैंने अभी इसको stiff किया और ये stiff किया ये अभी stiff है अब ये जो stiff है ये मेरा हाथ पूरी तरह से stiff है और मैं इसको exact measurement में pull करूंगा खीचूंगा stiff stiff pull okay relax stiff relax stiff pull yes if मैंने आपको illusion दिखाया सिर्फ stiffness और relaxation का इसका पूरा posture अगर मालीजे कोई character अगर इसमें खीचता है तो वो कैसे कीचेगा तो वह ऐसे कीचेगा मालीजे रावन है अगर कुछ खीच रहा है अगर कुछ ऐसा कर रहा है तो तो ये बहुत energetic है इसमें उतना ही energy लगता है जितना सच में आप रसी खीचते हैं तो ये एक energetic है और इसमें बहुत मज़ा भी आता है जब आपको जब दरसक देख रहे होंगे तो आपके हाथ में कुछ भी नहीं है और आप उन सारी चीजों को एक जादूई तरीके से प्रेजन कर देते हैं अचानक तो काफी impressive ये आर्ट है और pure art है और मुझे acting में इसका बहुत ही implementable points लगा जिसको मैंने मुझे लगा कि ये सीखना चाहिए इसलिए मैंने इसको सीखा है अभी और अभी सीख भी रहा हूँ सीखना कभी नहीं छोड़ना चाहिए और आपने ऐसे टाइम पर यूज किया जहां इस फील्ड को आपने अपनाया जब अभी भी मुझे लगता है कि ये काफी famous नहीं हुआ है अभी भी मतलब इसना exposure नहीं है बहार cities में थोड़ा जादा है यहां पे थोड़ा और कम है और ऐसे मखौल में जब आपने इस चीज को अपनाया आप कुछ साल से कर रहे हैं चीज तो कैसा आपको environment मिला था इसके प्रती देखिए यह माइम तो बहुत ही प्राचीन कला है हम सब जानते हैं बहुत history है इसका primitive age से माइम चलता आ रहा है आधी मानव के समय से जब fire का आविसकार हुआ तो कैसे उन्होंना शिकार किया शिकार करने के बाद जब उस शिकार को व शिकार का जो पूरा प्रक्रिया है उसको उन्होंना रिक्रियेट किया एक आदमी सच में शिकारी बन गया और एक कैरेक्टर जो है वो बाग बन गया या जिसका भी उन्होंना शिकार किया वो बन गया तो जो बाग बना या फिर कोई ऐसा जानबर का कैरेक्टर जो किया वो समय में जब तक उनका खाना पकरा था तो जब तक उनका खाना पकरा था तो वो ऐसे ही performance को उस वक्त किये और पूरा performance उस वक्त किया कि उस वक्त speech नहीं था सिर्फ sounds थे तो sounds का इस्तिमाल करके और body gesture और facial expression से उन्ही पुरानी चीज को जो शिकार का उनका प्रक्रिया है उसको उन्होंने रीक्रियेट किया और वो एक तरह का entertainment हो जाता है फिर बाद में इसी तरह से कुछ information भी देते हैं इस तरह से करके चोड़ी चोड़ी चीजों तो वहाँ से जो है West की जो यह primitive age की जो story हम बचपन से सुनते आ रहे हैं वहाँ से यह develop हुआ और जब भारत की बात करें तो भारत में हम नाटेशास्त्र हमने पढ़ा है नाटेशास्त्र में अभिने के चार प्रकार में से एक प्रकार है आंगी का भी ने जिसमें आप अपने अंग उपांग और पत्यांग इन सारी चीजों से को मिला कर कुछ ने कुछ बोडी से कुछ movements create करते हैं कुछ illusions create करते हैं जिसका कुछ meaning होता है तो ये बहुत impactful होता है और ये west में जो मैंने बता है वो spontinity, theater of spontinity वहां से mime से ही शुरुवात हुई है बाद में जब भाशा हमारे पास भाशा आ गई उसके बाद फिर हमने इसमें speech add कर दिया, acting हो गया, dialogue हो गया, dialogue delivery हो गया, voice हो गया तो mime इसका बहुत प्राचीन कला है, pure form है वो mime और वहीं से वो आया है तो जैसा आपने अभी तक हमें दिखाया कि अगर कोई human form किसी चीज को depict करेगा तो किस तरीके से करेगा और अभी आपने का कि अगर ऐसा हुआ होगा तो किसी ने जानवर को depict किया तो अभी जो आप mime art form करते हैं तो सिर्फ human depiction पर चलता है या अभी भी आप animals को depict करते हैं इस form से अब दखी character तो बहुत सारी चीज़ी होती है, animals भी होते हैं मैं तो chair हमारे पास नहीं होता है, करिबर तो chairs भी बन जाते हैं या फिर chairs भी बैट भी जाते हैं characters बहुत सारे होते हैं, अगर animals के बात करें तो animals के भी बहुत सारे ऐसे characters हैं जिसको आप bodily gestures जैसे घोड़ा है आप दिखा सकते हैं, फिर कोई bird दिखा सकते हैं हम चाहेंगे कि आप हमारे दर्श्र को कुछ example दे के रिखाने हैं गोड़ा दिखाना है तो सबसे पहले हम उसके पूरे body के जो उसका measurement है और वो जो उसका structure है उसको हम एक तरह से बस illusions के तरो उसको दिखाने का प्रयाज करते हैं, यह गोड़ा है, suppose जी अब आप height पर आगे और आप अब आप उतरेंगे इस पर से, तो कैसे उतरना होगा और उतर गया, उतरने के बाद इस तरह से आप गोड़ा को दिखा सकते हैं या फिर आप दूसरे birds के अगर बात करें, birds के बात करें तो birds का जो तो इस तरह से इसमें relaxation भी आगया, body balancing भी आपने देखा, और stiffness भी कहीं हो गया, तो मुझे लग रहा है कि परफॉर्म करने में भी इसमें आप आप तो समझ सकते क्योंकि मैं हाफ भी गया हूं और यह एक बहुत एनरजेटिक प्रोसेस होता है और इसको करने के लिए हमें उतना ही एनरजी लगता है जितना एनरजी हमें लगाना चाहिए किसी भी रियल परफॉर्मेंस को करने में तो यह जितना इजी देखने में लगता है अक्शली में यह इतना इजी है नहीं हां जी कई लोगे तो माइम में वाकिंग देखा उन्हें लगा क्या रिये तो रहे तो कर लेंगे तो वह फस्ट गहाँ पर तो उन्हें टेक्निक बताना पड़ा कि आपका जो बॉड़ी बैलेंसिंग है वेट शिफ्टिंग है मेजर्मेंट है और जो उसका तकनीक है वो सी जानी चे दो सेकंड तीन सेकंड भी खड़े हो सकते हैं तो यह सारी चीज मैंटेन कैसे करनी होती है उसके लिए आप फिसीकली वामप कीजिए और जो भी इसके एक्सराइजेज हैं वो कीजिए और जो भी आपको प्राक्टिस के लिए बताया जाता है जो भी आपके trainer है, उन सारी चीजों को follow कीजिए, तभी जा के होगा, क्योंकि बिना महनत किये हुए, तो आपको मिलेगा नहीं वो, कोई भी art अगर आप सीखना चाहते हैं, तो without hard work, it's not possible to achieve anything, वो तो आपको करना परेगा महनत, उसके लिए आप फिसकल वाम आप कीजिए, अलग अलग बॉड़ी के, अलग अलग पार्ट्स को आप देखिए, कितना वो फ्लेक्सिबल हो पाता है, अगर मालीजे, जैसे अभी के बहुत सर ऐसे यूथ भी हैं, जिनको अगर इस तरह से हमने स्टार्टिंग में भी का कि इन्विजबल को विजबल, हमने एक परफॉर्मेंस देखा था काफी पहले, कि लोग एक वाल क्रिएट कर देते हैं, या फिर एक ग्लास क्रिएट कर देते हैं, तो इस पॉसिबल कि आप ये करें, हाँ, बिल्कुल, क्योंकि इसमें भी रि आइम लगता है, स्टिफनेस, रिलक्सेशन इन सारी चीजों का ख्याल लखना होता है, जैसे किसी भी स्पेस पे हम कुछ दिखाते हैं, फिर स्टिफ, रिलक्स, स्टिफ, रिलक्स, स्टिफ, एंड स्टिफ, अब ये, मैं यहां से मूव करूँगा, सुमित तो इसमें इमाजिनेशन का एक बहुत बड़ा रोल होता होगा, जब आप इमाजिन और ऑब्जर्व दोनों चीज़ कर पाएंगे, तो ये टेक्निक्स आप सीखिए, ये सीखने के बाद आपको बहुत आसानी होगी परफॉर्म करने में, जी, तो जैसे बात हुई होगी जारि थी कि आपने जैसे केले काचिल का इंटेंशनली गिराया, जी, तो अप जब आप इमार्जन करते है तो आप इस तरीके से इंप्रव funz कर लेते हैं कि मुझे याद है कि मैं ने यहां ये किया, मैंने यहा स्टोरी मिला है उसके दिया आपने रिहर्सल किया है और उस चीज़ को फिर आप परफॉर्म करें तो अभी तो मैंने कुछ ऐसा प्लानिंग नहीं किया लेकिन मैं कुछ क्रियेट करने की कोशिश करता हूँ आपको जो भी इलूसें अभी दक मैंने आपको दिखाया है झाल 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 तो इस तरह से करके स्टोरी को मैं बहुत आगे तक लेकर जा सकता हूँ तो ये सारी चीज़े जो मैंने आपको बताई ये सारी चीज़े आक्शली मैं समझ में आरे थी तो इतना तो मुझे समझ में आ चुक है कि ये बहुत टेक्निकल आर्ट फॉर्म है और इजी पाथ नहीं है तो मैं चाहूंगी कि जो बच्चे देख रहे हैं जो आप से इंस्पायर हो रहे हैं आप उनको बस एक जाने के प किजिए और जो भी आपके खुआई आपके खुआईश है वो पुरी होगी और इसी शुब कामना के साथ मैं आप सभी को उज्वल भविष्ट की कामना करते हुए बहुत बहुत धन्यवाद कहता हूं करते रहिए खुद के गोल्स को सेट कीजे और एक्स्प्लोर करके वहां तक पहुंचिए और सुमित से इंस्पिरेशन लीजे कि अगर आपको अपने पैशन को फॉलो करना है तो एक अपना प्लान बी बना के फिर अपने पैशन को फॉलो कीजे क्योंकि प्लान बी इस वेर है ये दीरे बिहार